हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं सन शुक्ला आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का ये वीडियो हमारे बीए फर्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट के लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है। जी हाँ, जो भी हमारे स्टूडेंट अभी अभी बीए में एडमिशन लिए हैं और फर्स्ट सेमेस्टर में उन्होंने प्रवेश किया है, उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा दोस्तों। और जिनका विषय अंग्रेजी है, यानी अंग्रेजी English literature जिन्होंने ले रखा है, वो इस वीडियो से बहुत सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों आप जानते हैं आपके सिलेबस का वीडियो जो है पहले से ही अपलोड है। अगर आपने अपना सिलेबस अभी तक चेक नहीं किया है तो सिलेबस अपना एक बार ज़रूर देख लीजिए कि आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है English literature के अंतर्गत, और जो आपके कोर्स टाइटल जो आपका है अंग्रेजी का, वो इंग्लिश प्रोज आपका रहेगा, यानी जिसको आप अंग्रेजी गद्य कह सकते हैं। तो English prose and writing skill ये आपके टाइटल का नाम है। कोर्स टाइटल जो आपका है, शीर्षक है, यानी अंग्रेजी गद्य और लेखन शैली, तो ये आपको पढ़ना रहेगा। इसके अंतर्गत दोस्तों आपको एट यूनिट में आपके पूरे कोर्स को डिवाइड किया गया है, यानी आठ इकाइयों में सारा आपका कोर्स जो है वो डिवाइड है। हर यूनिट में अलग-अलग तरह के टॉपिक जो हैं वो इंक्लूड हैं। अगर आपने सिलेबस का वीडियो नहीं देखा तो सिलेबस देखकर एक बार उसके बाद पढ़ाई शुरू करिए। इस वीडियो में दोस्तों आपको फर्स्ट यूनिट के बारे में बताया गया है। जी हाँ, फर्स्ट यूनिट के जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनके बारे में बताया गया है। फर्स्ट यूनिट में आपको पढ़ना रहेगा an introduction to Indian writing in English, ये आपको पढ़ना है ये टॉपिक के अंतर्गत, जिसमें आपको कई राइटर्स जो इंग्लिश राइटर हैं उनके कंट्रीब्यूशन जो अंग्रेजी साहित्य में रहे हैं उन्हीं के बारे में अध्ययन करना है। तो आइए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। इससे पहले भी दोस्तों कई सारे इंपॉर्टेंट वीडियो जो है इस यूनिट से रिलेटेड अपलोड हैं चैनल पर। आप B A first semester English की प्लेलिस्ट ओपन करके वो वीडियो देख सकते हैं। और आइए इसमें देखते हैं कि कौन सा इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। और इससे पहले दोस्तों आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय से मिलती रहे। पहला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि what is the role and contribution of Shri Aurobindo in Indian English literature. जी हाँ, पहले ही राइटर जो आपके हैं अंग्रेजी साहित्य के, यानी आपके कोर्स के पहले राइटर जिनका कंट्रीब्यूशन दिया गया है वो श्री अरबिंदो जी हैं। तो इनका कंट्रीब्यूशन यानी योगदान जो है और रोल और यानी इनकी भूमिका इंडियन यानी भारतीय English literature यानी अंग्रेजी साहित्य में इनकी क्या भूमिका है, क्या योगदान है, इसके बारे में आपको बताना है। आंसर में देखते हैं दोस्तों कि क्या भूमिका और क्या योगदान है श्री अरबिंदो जी का। देखिए, Indian English literature is 200 years old, यानी भारतीय अंग्रेजी साहित्य जो है वो कितने साल पुराना है दोस्तों, 200 साल पुराना है, 200 यानी 200 ईयर्स ओल्ड यानी 200 साल पुराना है। कहने का मतलब कि जब अंग्रेज़ लोग यहाँ अपने देश में आए थे तभी से इंग्लिश में लेखन काम, लेखन का काम शुरू हुआ, तभी से राइटर्स जो अपने यहाँ के थे यानी इंडियन राइटर थे उन्होंने अंग्रेजी में लेखन शुरू किया। आगे देखते हैं कि Shri Aurobindo stand like a huge oak spreading its branches over these two centuries, यानी श्री अरबिंदो जी जो हैं वो किस तरह से स्टैंड्स खड़े हुए हैं like a huge oak. Oak एक वृक्ष का नाम है दोस्तों जो बहुत लंबा होता है, एक लंबे ओक वृक्ष की यानी बहुत बड़े ओक वृक्ष की तरह, और स्प्रीडिंग इट्स ब्रांचेज यानी अपनी शाखाएं फैलाए, जैसे ओक वृक्ष दूर दूर तक अपनी शाखाएं फैलाए रहता है, ठीक उसी तरह अरबिंदो जी खड़े हुए हैं किस कहाँ पर, ओवर these two centuries यानी इन मतलब दो शताब्दियों पर, यानी जब से इंग्लिश राइटिंग शुरू हुई ये दो शताब्दी में, उस दोनों शताब्दियों में श्री अरबिंदो जी का महत्व जो है बहुत ज़्यादा है। यानी वो एक ओक वृक्ष की तरह, जैसे ओक वृक्ष अपनी ब्रांचेस फैलाए रहता है बहुत दूर दूर तक, तो उसी तरह पूरे दो शताब्दी पर या शताब्दी की रचनाओं पर, अंग्रेजी साहित्य पर उनका प्रभाव है। आगे देखते हैं the contribution of Shri Aurobindo as a perfect writer and craftsman is undoubtedly great, यानी जो कंट्रीब्यूशन है आप श्री अरबिंदो का, कहने का मतलब जो योगदान है श्री अरबिंदो जी का वो कैसा है, ऐसा परफेक्ट राइटर, एक आदर्श लेखक, एंड क्राफ्टमैन यानी एक शिल्पकार के रूप में, यानी एक, एक आदर्श लेखक और एक शिल्पकार के रूप में श्री अरबिंदो जी का योगदान जो है अनडाउटली यानी निसंदेह ग्रेट यानी महान है दोस्तों। आगे देखते हैं he is the first poet in Indian English writing, यानी वो पहले कवि हैं भारतीय अंग्रेजी लेखन में, who has given the reinterpretation of myths, जिन्होंने मिथ्स का यानी मिथकों का, मिथकों की पुनर्व्याख्या पुनर्व्यवस्था की, यो पहले कवि हैं, यानी श्री अरबिंदो जी पहले कवि हैं जिन्होंने मिथकों की पुनर्व्याख्या की है। आगे देखते हैं कि श्री अरबिंदो इन्विसेगेज स्पिरिचुअल ह्यूमनिज्म, यानी श्री अरबिंदो जी जो हैं वो क्या करते हैं, स्पिरिचुअल ह्यूमनिज्म यानी आध्यात्मिक मानवतावाद की परिकल्पना करते हैं दोस्तों, यानी उनकी रचनाओं में आध्यात्मिक मानवतावाद को देखने को मिलता है। आगे देखते हैं कि व्हा-, what Shri Aurobindo points out, यानी जो अरबिंदो बताते हैं वो क्या बताते हैं, टू द फिलासफर्स यानी दार्शनिकों को, ऑफ टुडे यानी आज के दार्शनिकों को, इज that human life यानी मानव जीवन जो है, बॉडी शरीर एंड माइंड यानी और मस्तिष्क, are the evolve form of super mind, यानी सुपर माइंड का यानी अति मस्तिष्क या कह सकते हैं कि सुपर माइंड का वो क्या है, एक विकसित रूप है। यानी आज फिलासफर्स को बताते हैं श्री अरबिंदो जी कि आज की जो ह्यूमन लाइफ और यानी मानव जीवन, शरीर और दिमाग जो है वो सुपर माइंड का एक क्या है, विकसित रूप है। आगे देखते हैं अरबिंदो फेमस यानी अरबिंदोज फेमस वर्क, अरबिंदो साहब का जो फेमस वर्क है, उनकी प्रमुख जो रचनाएं हैं कौन सी उनकी हैं कि the human cycle and the ideal of human society, यानी ह्यूमन साइकिल और the ideal of human society, ये उनकी रचनाओं का नाम है। टेकन टू टुगेदर, एक साथ वो क्या करती हैं, to give a complete picture, यानी एक पूर्ण पिक्चर, पूर्ण चित्र पर देती हैं, प्रस्तुत करती हैं, of Aurobindo's version of the future possibilities of man and, यानी जो मनुष्य की फ्यूचर पॉसिबिलिटीज़ यानी भविष्य की जो संभावनाएं हैं उनको अरबिंदो का जो संस्करण है उसको प्रस्तुत करती हैं, यानी उसका पूर्ण चित्र प्रस्तुत करती हैं। क्या चीज़, उनकी रचनाएं, यानी ये जो रचनाएं उनकी बताई गई हैं ऊपर, ये दोनों रचनाएं। उसके आगे देखते हैं, shows the humanistic trend in his thought, यानी और दिखाती हैं, एंड शोज और दिखाती हैं क्या चीज़, ह्यूमनिस्टिक ट्रेंड यानी मानव, यानी मानवीय मानवतावादी प्रवृत्ति को दिखाती हैं इन हिज थाट्स, उनके विचारों में। आगे देखते हैं इन द ह्यूमन साइकिल, यानी ह्यूमन साइकिल उनकी रचना का नाम है दोस्तों। ह्यूमन साइकिल में द पोएट यानी कवि, फिलासफर, यानी पोएट फिलासफर कहने का मतलब कि दार्शनिक कवि या कवि दार्शनिक आप कह सकते हैं। ऑफर्स प्रदान करता है हमें अ सोशल फिलासफी, यानी एक सामाजिक दर्शन, ऑफ हिस्ट्री माने इतिहास का, इतिहास का एक सामाजिक दर्शन प्रदान करता है। Illuminated by a splendid spiritual vision of future, जो भविष्य की, भविष्य की स्प्लेंडिड अर्थात शानदार स्पिरिचुअल आध्यात्मिक विजन दृष्टि से क्या है, प्रकाशित हैं दोस्तों, ओतप्रोत ओतप्रोत हैं कह सकते हैं आप, प्रकाशित हैं या भरी हुई हैं। आगे देखते हैं इट इज़ सेल्फ एविडेंट, यानी ये बताती हैं इस बार या ये निश्चित है, सिद्ध है कि दैट इंडियन इंग्लिश ड्रामा, की अंग्रेजी जो इंग्लिश ड्रामा है अर्थात अंग्रेजी नाटक जो है, भारतीय अंग्रेजी नाटक है, could not secure a firm foothold and build a tradition of its own about which M K Naik says. यानी जो यहाँ से देखिए कि Indian English drama could not secure a firm foothold, यानी एक अपना मतलब दृढ़ पाँव नहीं जमा सका। अंग्रेजी जो मतलब भारतीय अंग्रेजी नाटक था वो अपना कदम या अपना पाँव नहीं जमा सका, एंड बुल्ड अ ट्रेडिशन, और अपनी परम मतलब अपनी परंपरा भी नहीं बना पाया, ऑफ इट्स ओन, यानी अपनी, ये स्पष्ट है, यानी ये बात स्पष्ट है कि अंग्रेजी नाटक जो है वो या अंग्रेजी भारतीय अंग्रेजी नाटक जो है वो कभी भी अपने पाँव जमा नहीं सका या अपनी एक अलग पहचान, अलग परंपरा स्थापित नहीं कर पाया ठीक से। अबाउट व्हिच, जिसके बारे में M K Naik says, M K Naik कहते हैं, क्या कहते हैं, owing to the lack of a firm dramatic tradition, यानी एक निश्चित ड्रामेटिक ट्रेडिशन की कमी के कारण, यानी एक दृढ़ ड्रामेटिक ड्रामेटिक ट्रेडिशन का मतलब दोस्तों नाटकीय परंपरा जो है, नाटकीय परंपरा की कमी के कारण न्यूरिश्ड ऑन जो पोषित है ऑन एक्चुअल परफॉर्मेंस वास्तविक प्रदर्शन पर इन अ लाइव थिएटर, यानी लाइव थिएटर के वास्तविक प्रस्तुति से मतलब पोषित जो दृढ़ नाटकीय परंपरा है उसकी कमी के कारण अर्ली इंडियन इंग्लिश ड्रामा यानी जो प्राथमिक या पहले का जो इंग्लिश ड्रामा है, भारतीय इंग्लिश ड्रामा इन बंगाल यानी बंगाल में अस एल्सवेयर इंडिया की जैसा इंडिया में भी यानी भारत के अन्य भागों में भी ऐसा हुआ है कि grew sporadically as mostly closet drama यानी जिसका छिटपुट विकास हुआ है, यानी छिटपुट विकास हुआ है अस मोस्टली क्लोसर ड्रामा यानी मुख्यतया जो आप कह सकते हैं एक कोठरी ड्रामा के रूप में जिसका विकास हुआ था। एंड इवन लेटर और बाद में ओनली श्री अरबिंदो, केवल अरबिंदो, रविन्द्रनाथ टैगोर एंड हरीन्द्रनाथ चट्टोपाध्याय यानी इन तीन लोगों के बारे में बताया जा रहा है कि ये तीन लोग produced a substantial corpus of dramatic writing यानी इन्होंने ही केवल क्या किया कि ड्रामेटिक राइटिंग को मतलब एक अच्छी तरह मतलब कुछ ज़्यादा रचनाएँ इस नाटकीय लेखन में किया, नाटकीय लेखन में। बाकी और राइटर जो हैं वो इस क्षेत्र में बहुत ज़्यादा रचना नहीं कर पाए। कहने का मतलब अंग्रेजी साहित्य की बात हो रही है दोस्तों, अंग्रेजी साहित्य में जो नाटक का क्षेत्र है उसमें भारत के अन्य राइटर इन तीनों के अलावा बहुत सारी रचनाएँ अपनी प्रदान नहीं कर पाए। तो यही कारण है कि जो नाटक था अंग्रेजी भारत मतलब भारतीय अंग्रेजी नाटक था वो अपने पाँव जो है ठीक से जमा नहीं पाया या स्थापित अपनी परंपराओं को नहीं कर पाया। आगे देखते हैं। तो ये दोस्तों हो गया आपका कि क्या योगदान रहा है श्री अरविंदो जी का, उनकी जो रचनाएँ हैं। कुछ और प्रमुख रचनाएँ दोस्तों उनकी हैं जो आपको मतलब प्लेलिस्ट में वीडियो इसके पहले भी श्री अरविंदो के योगदान के बारे में दिया गया है, वो एक वीडियो आप देख लेंगे तो इनके बारे में पूर्णतः जानकारी आपको मिल जाएगी। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों। Kamala Markandaya is well known novelist, यानी कमला मार्कंडे बहुत फेमस नॉवलिस्ट हैं, प्रसिद्ध नॉवलिस्ट हैं, उपन्यासकार हैं, डिस्कसिस्ट, यानी इसको क्या करिए आप लोग डिस्कस करिए इस बारे में। तो आंसर में देखते हैं दोस्तों कि क्या चीज़ दिया गया है कि कमला मार्कंडे, अब इस तरह से क्वेश्चन चाहे आए दोस्तों, चाहे ये क्वेश्चन जो लिखा गया ये आए, चाहे इस तरह से आए कि contribution of Kamala Markandaya in Indian English writing, इस तरह से क्वेश्चन आए, तो इन के बारे में आप जाने रहिए कि आंसर आपका यही है, ये उनके कंट्रीब्यूशन के बारे में ही ये आंसर दिया जा रहा है। देखते हैं कि Kamala Markandaya was brought up in South India, यानी जिनका कमला मार्कंडे का ब्राट अप ब्रिंग अप का सेकंड फॉर्म है दोस्तों, यानी पालन पोषण हुआ था इनका कहाँ पर, साउथ इंडिया यानी दक्षिण भारत में। But her works do not confine to provincial characters and themes, लेकिन उनके जो वर्क्स थे, उनकी रचनाएं जो थीं वो एकदम उसी में यानी प्रोविंशियल कैरेक्टर्स यानी वहाँ की जो प्रांतीय मतलब प्रांतीय पात्र और थीम्स विषय पर ही केवल केंद्रित नहीं थी, वहीं तक सीमित नहीं थी, वहीं तक कन्फाइन नहीं थी कि अगर वो दक्षिण भारतीय हैं तो उनके रचनाओं में केवल दक्षिण भारतीयता ही दिखाई पड़े, वहाँ के ही पात्रों का मतलब उसमें वर्णन हो, वहाँ के विषय के बारे में वर्णन हो, तो ऐसा कुछ नहीं था। आगे देखते हैं कि Kamala explores a multitude of issues, यानी कमला विभिन्न मुद्दों को बताती हैं, उसका आविष्कार करती हैं। And the choices of themes, और जो थीम का चुनाव है, थीम्स यानी जो विषय होते हैं, नाटक के विषय होते हैं, तो विषय का जो चुनाव है उपन्यास का, उपन हाँ नॉवेल का मतलब उपन्यास है दोस्तों, उपन्यास के विषय का चुनाव एक्सिबिट्स आर पोटेंशियल, यानी उनकी जो पोटेंशियल, उनकी क्षमता को दर्शाता है, स्थापित करता है, टू अप्रोच द सब्जेक्ट यानी सब्जेक्ट विषय की पहुंच तक, व्हिच अप्रिसिएबल मैच्योरिटी जो क्या है प्रशंसनीय परिपक्वता, एंड गुड ऑर्गेनाइजेशन जो उनके प्रशंसनीय परिपक्वता को और गुड ऑर्गेनाइजेशन यानी अच्छे संगठन को प्रदर्शित करता है। यानी उनके विषय का चुनाव जो है वो इस बात को प्रदर्शित करता है कि उनके अंदर जो है अच्छे विषय के चुनाव करने की और परिपक्वता की और अच्छे ऑर्गेनाइजेशन, अच्छे संगठन की क्षमता है। आगे देखते हैं कि her work are a realistic delineation of the double pulls, यानी उनका जो वर्क्स है, उनकी रचनाएं जो हैं वो दोहरे खिंचाव में, वास्तविकता के दोहरे खिंचाव में पड़ी हुई हैं, या उस दोहरे खिंचाव को आप देख सकते हैं उनकी रचनाओं में परिलक्षित होते हैं ये गुण। दैट कौन सा कि that the Indian women is subjected to, यानी इंडियन वुमेन शिकार होती है किस चीज़ का, किन दो दोहरे मापदंडों का, कि between her desire to assert herself as an individual, यानी एक तो जो भारतीय महिला है उसकी ये इच्छा होती है, उसकी डिज़ायर होती है कि अपने आप को एक मतलब अलग व्यक्ति यानी अपनी पहचान के रूप में वो विकसित करना चाहती है, यानी assert herself as an individual, एक व्यक्तिगत रूप में यानी अपना व्यक्तित्व जो है वो विकसित करना चाहती है समाज में। एंड हर, और दूसरी जो है हर ड्यूटी, उसका जो कर्तव्य है in the capacity of her daughter, यानी एक डॉटर के रूप में, वाइफ पत्नी एंड मदर और माँ के रूप में, यानी औरत जो होती है उसके तीन प्रारूप, पुत्री, पत्नी और माँ के रूप में जो उसके कर्तव्य हैं उस कर्तव्य की क्षमता जो है और एक अपने आप को एक अलग अपनी पहचान बनाने की जो क्षमता है, इसी दोहरे मापदंडों में औरत इसी का जो है यानी जो महिला है, भारतीय महिला जो है, इंडियन वुमेन जो है, वो इन्हीं का शिकार रहती हैं। ये बात इनकी रचनाओं में देखने को मिलती है, यानी कमला मार्कंडे जी के। आगे देखते हैं, she is also point out, वो ये भी बताती हैं कि how the socio economic condition How the socio economic condition, आगे देखते हैं दोस्तों, हाँ यहाँ से देखिए कि शी आल्सो पॉइंट आउट, यानी वो ये भी बताती हैं कि how the socio economic condition, यानी जो सामाजिक आर्थिक कंडीशन है, स्थिति जो है, अफेक्ट द वुमेन मोस्ट, यानी वो औरतों को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है। कैसे करता है, यानी ये बात वो अपनी रचनाओं में बताती हैं। आगे देखते हैं कि नेक्टर इन द सीव 1954, यानी ये उनका प्रसिद्ध उपन्यास है दोस्तों, नाम याद रखिएगा, ये वेरी शॉर्ट आंसर में भी आ सकता है कि नेक्टर इन द सीव जो है कब प्रकाशित हुआ और किसकी रचना है, तो ये जाने रहिए जो उनकी ये प्रसिद्ध रचना है। उसमें आगे देखते हैं कि इज़ हर फर्स्ट नॉवेल, उनका प्रथम नॉवेल है, प्रथम उपन्यास है, which delineates the tragic outcomes, जो क्या चीज़ चित्रित करता है दोस्तों, क्या चीज़ दर्शाता है, ट्रेजिक आउटकम्स यानी एक कह सकते हैं दुखद परिणाम को, दुखद परिणाम किस चीज़ का आगे, आप पेन्यूरी यानी गरीबी एंड नेचुरल क्लाइमेटीज़ यानी प्राकृतिक आपदाएँ एंड इंट्रूडिंग मॉडर्नाइजेशन और आधुनिकता की घुसपैठ, यानी इन सब चीज़ों के जो दुखद परिणाम हैं उसको प्रदर्शित करता है, दिखाता है। विथ इट्स हॉरेंडस अफरमेथ, यानी उनके भयावह परिणामों के साथ इसके परिणाम को प्रस्तुत करता है, यानी इसके दुखद परिणाम को प्रस्तुत करता है। कहने का मतलब कि नेक्टर इन सीव जो है उसमें क्या चीज़ बताया गया है कि इनकी मतलब ये इसमें क्या होता है कि जो गरीबी और नेचुरल क्लाइमेटीज अर्थात प्राकृतिक आपदाएँ और जो आधुनिकता की घुसपैठ है उसके भयावह परिणाम को दुखद परिणाम के साथ प्रस्तुत करता है, ये चीज़ इसमें बताया गया। आगे देखते हैं, it is a well constructed novel, यानी ये एक अच्छी तरह से रचित नॉवेल है। ऑन द क्लासिकल मोड, यानी शास्त्रीय परंपरा पर, शास्त्रीय विधि पर या शास्त्रीय विधा पर आप कह सकते हैं, उस पर लिखा गया एक अच्छी तरह से रचा गया नॉवेल है। On the theme of hunger and starvation, यानी भूख और भूखमरी, हंगर यानी भूख, स्टारवेशन यानी भूखमरी, भूख और भूखमरी के विषय पर लिखा गया एक शास्त्रीय विधा का नाटक है दोस्तों। आगे देखते हैं कि सम इनर फ्यूरी, ये उनकी दूसरी रचना है, तो मतलब अन्य रचना है कि इनर फ्यूरी जो है उनकी रचना जो 1955 में प्रकाशित हुई, एंड पजेशंस जो 1963 में प्रकाशित हुई, एंड द गोल्डन हनीकॉम्ब उनकी अन्य रचना का नाम है, 1977 में प्रकाशित हुई, आर हर पॉपुलर नॉवेल्स यानी उनके प्रसिद्ध उपन्यास हैं। Wherein she gives a clear की जहाँ पर वो देती हैं, बताती हैं क्या चीज़, अ क्लियर एंड, आगे देखते हैं, अ क्लियर एंड हाँ, यहाँ से देखिए कि wherein wherein she gives a clear and economical account of the life, जहाँ पर वो क्या करती हैं, एकदम स्पष्ट और आर्थिक, इकोनॉमिकल यानी आर्थिक, अकाउंट ऑफ द लाइफ यानी जीवन। आगे देख लीजिए कि life style of the peasant, the middle classes and the aristocracy, यानी वो जहाँ क्या करती हैं कि एक स्पष्ट और आर्थिक विवरण प्रस्तुत करती हैं कि life style of the peasant यानी जीवन शैली, किस किन चीज़ों मतलब किन की जीवन शैली, पीजेंट यानी किसानों की जीवन शैली, द मिडिल क्लास यानी मध्यम वर्ग की, एंड द एरिस्टोक्रेसी और अभिजात वर्ग, यानी इन सारे वर्गों की लाइफ स्टाइल यानी जीवन शैली के सच्चे विवरण को स्पष्ट और आर्थिक रूप जो उसका है स्पष्ट रूप से उसको प्रस्तुत करती हैं, हमें बताती हैं। एंड आल्सो फोकस, और इस बात पर भी ध्यान देती हैं, on the conflicting east west relations, यानी जो दक्षिण मतलब हाँ ईस्ट वेस्ट यानी पूर्व पश्चिम के जो कॉन्फ्लिक्ट रिलेशंस के संघर्ष हैं उनको मतलब संबंधों, रिलेशन यानी संबंधों के कॉन्फ्लिक्ट अर्थात जो उसके संघर्ष हैं उस पर, पर भी मतलब वो क्या करती हैं, फोकस करती हैं, ध्यान देती हैं। तो ये दोस्तों आपका दो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया जो आपके फर्स्ट यूनिट से रिलेटेड है, जो आपके एग्जाम में वेरी शॉर्ट आंसर और शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर यानी तीनों प्रकार से इस यूनिट के क्वेश्चन आते हैं। जो पीछे परीक्षाएं हुई हैं अभी फर्स्ट सेमेस्टर की, उसमें इस तरह के क्वेश्चन रहते थे। तो ये देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको रट लीजिएगा आप लोग। और वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें वीडियो को, कमेंट बॉक्स में अपने विचार ज़रूर टाइप करें, अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको भी इससे लाभ मिल सके। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, धन्यवाद, जय हिंद।